Her poem The Bridge Builder is often reprinted and remains quite popular. तो जिस पोएम को हम पढ़ रहे हैं वो कई बार रिप्रिंटेड हुई है फ्रेंड्स, और वो हमेशा ही इतनी ही पॉपुलर रही है, इतनी प्रसिद्ध रही है। It contents to be quoted frequently, usually in a religious और इन मॉरल कॉन्टेक्स्ट। तो इसके अंदर uh, जो फ्रिक्वेंटली uh, यहाँ पे कोटेड किया गया है कि ये जो पोएम है इसके अंदर धार्मिक और नैतिक जो कंटेंट्स हैं, नैतिकता के ऊपर हैं। तो ये पोएम जो है समाज में एक मैसेज है, एक संदेश देती है। फ्रेंड्स, इस पोएम के अंदर बताया जाता है एक बहुत अच्छी, बहुत ही सुंदर, बहुत अच्छी पोएम है। इसके अंदर एक बुजुर्ग व्यक्ति होते हैं और वो अपने रास्ते पर जब जा रहे होते हैं तो अचानक उस पर एक गड्ढा आता है, गहरा गड्ढा, और वो वो उसको पार कर लेते हैं अपने अनुभव के कारण। बहुत बड़ा और गहरा गड्ढा होता है, लेकिन वो उनको अपने अनुभव के कारण पार कर लेते हैं। लेकिन जब वो देखते हैं कि पीछे उनके एक युवा आ रहा है जो कि अभी बहुत युवा है, उसको अनुभव नहीं है, तो शायद उसको उस वो उसमें गिर सकता है, उसको भारी नुकसान हो सकता है, तो रुक जाते हैं और वहाँ पे उस गड्ढे को वो वहाँ पे ब्रिज बनाना शुरू कर देते हैं ताकि वो उसको जो पीछे आ रहा है उसको नुकसान नहीं हो। तो फ्रेंड्स, ये एक मैसेज है कि यहाँ पे जो है वो स्वार्थी नहीं थे। जो बुजुर्ग व्यक्ति हैं उन्होंने पीछे आने वाला जो युवा है उसके लिए केयर की, उसका ध्यान दिया ताकि वो गिरे नहीं। तो समाज में जो कवियत्री हैं उन्होंने यहाँ पे ये मैसेज दिया है कि आज की दुनिया में, ये उस समय इतना इतने सालों पहले उन्होंने इस पोएम को लिखा था, आज भी वो उतना ही सार्थक है कि आज जो दुनिया में जो स्वार्थी लोग हैं, स्वार्थी लोगों से दुनिया भरी पड़ी है और आज जो इस समय में ऐसे जो दूसरों के बारे में सोचने वाले लोगों की और ऐसे इस ये जो ओल्ड मैन है, ऐसे लोगों की बहुत ही आवश्यक है दुनिया के अंदर। तो फ्रेंड्स, बहुत सुंदर पोएम है। Let's read this poem. First line, an old man going along highway came at the evening cold and grey. तो एक जो बुजुर्ग व्यक्ति हैं वो हाईवे पे जा रहे होते हैं अकेले और इवनिंग हो जाती है, शाम हो जाती है। शाम जो है ठंडी और ग्रे होती है, अक्सर जो शा, शाम होती है उसका यहाँ पे वर्णन किया है। Next line, to a chasm vast and deep and wide through which was following a swollen tide. तो वहाँ पे एक कॉजम यानी वो जो गड्ढा है गहरा, खाई या गड्ढा उसको हम बोल सकते हैं, वो वास्ट होती हैं, डीप होती हैं और वाइड होती हैं। तो बहुत फैली हुई, गहरी और चौड़ी होती हैं वो खाई।
वो वहाँ पे आ जाती है उनके रास्ते रास्ते में through which was following a sullen tide और वो बह रही होती हैं सुलेन टाइड यानी वो भद्दी सी होती हैं और वो बह रही होती हैं। सुलेन सुलेन मतलब होता है जो एकदम चिढ़ा देने वाली, भद्दा लगने वाला तो अचानक उनके रास्ते में आता है तो वो उनको इस तरह से लगता है। The old man crossed in the twilight dim the sullen stream had no fears for him तो जो बुज़ुर्ग व्यक्ति होते हैं वो उसको उस धीमी रोशनी में, शाम की उस हल्की सी लाइट में उसको पार कर लेते हैं उस उस खाई को, और वो उनको कोई नुकसान नहीं पहुँचा पाती। वो जो खाई है, वो जो बड़ा गड्ढा है, वो उनको कोई नुकसान नहीं पहुंचाता है। नेक्स्ट लाइंस देखते हैं। But he turned when safe on the other side and built a bridge to span the tide. लेकिन वो जब उसको पार कर लेते हैं, फिर वो वापस से मुड़ते हैं और उस ब्रिज को बनाना, उस वहाँ पे एक ब्रिज बनाना वो शुरू कर देते हैं। Next line, old man said a fellow pilgrim near, you are wasting strength with building. तो जो ओल्ड मैन है, जो बुजुर्ग व्यक्ति हैं, उनको एक पिलग्रिम जो यात्रा पे जाने वाला जो व्यक्ति होता है, वो उस समय जब उनके साथ में वहाँ पे था तो वो ये बोलता है कि तुम यहाँ पे अपनी ताकत, अपनी जो ऊर्जा है उसको नष्ट कर रहे हो। You are wasting strength with building, ये जो तुम बना रहे हो इसको बनाकर तुम अपनी ताकत को वेस्ट कर रहे हो। Your journey will end with the ending day, तुम्हारी जो यात्रा है वो इस दिन के साथ में ख़त्म हो जाएगी। You never again must pass this way, और तुम दोबारा इस रास्ते पे तुमको कभी आना नहीं है क्योंकि तुम तो ये पार कर चुके हो। Next line, you have cross the chasm deep and wide, क्योंकि यहाँ पे यही बताया कि तुम इस जो कॉजम है, ये जो गड्ढा है गहरा, ये खाई है, इसको तुम तो पार कर चुके हो। Why build you the bridge at the eventide, तो तुम क्यों यहाँ पे जो है ब्रिज को बना रहे हो। The builder lifted his old grey head, good friend the path I have come he said. तो वो अपने सिर को उठाते हैं, वो जो ओल्ड मैन है अपने चेहरे को ऊपर उठाते हैं और उसको जवाब देते हैं, उस पिलग्रिम जो फॉलोवर था उसको, वो बोलते हैं अच्छा फ्रेंड, फिर वो बताते हैं the path I have come he said, जिस रास्ते पे मैं आया हूँ, जिस रास्ते पे मैं चला। नेक्स्ट लाइन में बताएं, there followed after me today, मुझे उस आ, किसी ने फॉलो किया, वो वहाँ पे मेरे पीछे पीछे कोई आ, आया है। A youth whose feet must pass this way, एक यूथ है वो, एक युवा है और शायद वो भी इसी रास्ते से आए, कि वो उनके पीछे पीछे आ रहा है तो वो भी शायद इसी रास्ते से आए। Next line, the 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 chasm that has been not to me to that fair haired youth may a pitiful be. तो बुजुर्ग व्यक्ति उसको जवाब दे रहे हैं कि जिस खाई ने, जिस बड़े गड्ढे ने मुझको कोई नुकसान नहीं पहुंचाया है, लेकिन ये जो वो जो युवा हैं टू that fair haired यहाँ पे उस युवा के बारे में बताया कि उनके जो बाल हैं उस युवा के वो अभी काले ही हैं, पूरे बाल हैं उसके मतलब उसमें अभी अनुभव नहीं है। इस आ, शायद ये जो गड्ढा है ये उसके लिए बहुत नुकसान वाला हो जाए कभी कहीं वो उसमें गिर ना जाए। तो ऐसा उन्होंने यहाँ पे उसको बताया कि फेयर हेयर्ड यूथ में ए पिटफुल ये जो फेयर हेयर्ड यूथ है वो उसको नुकसान हो सकता है। He too must cross in the twilight dim good friend I am building the bridge for him तो यहाँ पे वो बता रहे हैं कि उसको भी इसी रास्ते से यहाँ पे गुजरना पड़ेगा और इसीलिए तो फ्रेंड लास्ट की जो टू लाइंस में बताया है he too must cross in the twilight dim उसको भी इसी मध्यम मध्यम रोशनी में, इस जो शाम की जो बिल्कुल कम रोशनी डिम लाइट उसी में इसको, उसको भी यहाँ से गुजरना होगा और वो उसके लिए नुकसान वाला हो सकता है। Good friend I am building the bridge for him इसीलिए मेरे मित्र, मैं उसके लिए ये ब्रिज बना रहा हूँ।